Hello friends, good morning all of you. आज मैं आप लोगों के लिए सेट नंबर थर्टीन लेके आया हूं, जिसमें कि आज मैं 2019 का एक वर्ष का employability skills का मैं पेपर सॉल्व कराऊंगा। जितने भी एक वर्षीय ट्रेड के स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए ये पेपर था। तो ये 2019 का पेपर है। अभी तक मैंने 15, 16, 17 और 18 ईयर्स के मैंने पेपर्स को सॉल्व कराए। ये मेरा पहला पेपर जो 2019 का है, तो इस हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए सेट होगा। तो ये सेट नंबर थर्टीन है और ये सेट जो होगा वो हिंदी में होगा, ठीक है ना। तो जितने बच्चे जो हिंदी से बहुत अच्छा समझते हैं तो उनके लिए ये सेट बहुत ही अच्छा होने वाला है। चलिए हम बात करते हैं अपने सेट नंबर थर्टीन के बारे में। इससे कि पहले कि हम बता दें कि डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने एक लाइन बोली थी, आइए हम अपने आज का बलिदान कर दें ताकि हमारे बच्चों का कल बेहतर हो सके। बच्चे कौन? आप लोग। हम कुछ करेंगे तो आपका भविष्य जरूर बेहतर बनेगा। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। इस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या है, इनमें से जे की ध्वनि उत्पन्न करता है, जे की ध्वनि उत्पन्न करता है। जैसे फर्स्ट ऑप्शन देख पा रहा होगा आपको, जिन, गेम, गैप, गो, समझ रहे हैं ना। तो जिन यानी कि जे की ध्वनि क्या कर रहा है, उत्पन्न कर रहा है, जिन, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर क्या हो सकता है, जिन। देखिए ये गेम, गैप, गो, तो गैप, गेम, गो तो नहीं होगा, जिन, जो जिन का साउंड कर रहा है उसका फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ए हो जाएगा। ओके, चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिन भी बच्चों ने मेरे सेट नहीं देखे हैं, जो मैं बारह सेट बना चुका हूँ, किसी तरह से आप लोग नहीं देख पाए किसी कारणवश, तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाकर उसमें दी हुई लिंक पर क्लिक करके आप मेरे पुराने वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। C, fill in the blanks for a while. Okay, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स हमको फिल करना है, तो इसका जो मतलब वो क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, she has been ailing for a while, यानी कि वह कुछ समय से बीमार है, तो हैज़ बीन एलाइन। ओके, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी। ओके, तो सेकंड का आंसर क्या होगा, सी, यानी कि she has been ailing for a while, यानी कि वह कुछ समय से बीमार है। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। ठीक है, देखिए बहुत सिंपल है, मेरे साथ करते रहेंगे तो आपको पूरा वीडियो भी समझ में आ जाएगा और जितने क्वेश्चन है वो तो समझ आने ही आने हैं, ठीक है ना। तो मेरा जो थीम रहता है कि मैं चाहता हूँ कि क्वेश्चन को मैं सॉल्व करूँगा ताकि आप लोगों को जो डर बना हुआ है, जो भय बना हुआ है कि employability स्किल में कैसा पेपर आएगा, वो उसमें डर को निकालने के लिए मैं लगातार सेट सेट लेकर आ रहा हूँ। ये मेरा थर्ड थर्टी नंबर सेट है। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। इनमें से क्या वाक्य एक प्रकार का है, इनमें से कौन सा वाक्य एक प्रकार का है? ये क्वेश्चन मैं इसका आंसर नहीं दूंगा, इसका आंसर आप लोगों को कहीं से भी सर्च करके, गूगल से, बुक से सर्च करके लगाना है। तो थर्ड का आंसर मैं नहीं दूंगा, हर एक सेट में मैं एक, एक दो क्वेश्चन से छोड़ देता हूं। जो भी आप लोग उस पर मेहनत करते हैं आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, फिर भी मैं इसका आंसर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, बट मैं थर्ड का आंसर नहीं बताऊंगा, इसको आपको बताना होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन फोर्थ की। Shall we go out for pizza tonight, यानी कि shall we go out for pizza tonight, तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इनमें चूज करना जो फोर बेटर आंसर है क्या हो सकता है, I know that, it is very good, I am too tired या I am so late. तो इसका सही आंसर क्या हुआ कि क्या आज हम लोग शाम को पिज्ज़ा खाने चलेंगे, तो क्या सही आंसर क्या आएगा, I am to tired, ठीक है ना, हम थके हुए हैं, ठीक है ना, हम बहुत थके हुए हैं। तो इसका आंसर क्या होगा फोर्थ का सी, फोर्थ का आंसर क्या होगा सी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। इनमें से क्या एक इनपुट उपकरण नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो इनपुट, इनपुट उपकरण नहीं है, यानी कि जो भी हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो हमारा क्या है, हमारा इनपुट उपकरण नहीं है। ओके, तो यानी टच पैड इनपुट है, माउस इनपुट है, जॉयस्टिक इनपुट है, यानी प्रिंटर जो है वो क्या है हमारा आउटपुट है, क्या हमारा आउटपुट है। तो हमारा प्रिंटर हम राइट आंसर हो जाएगा इसका, तो उसका आंसर क्या होगा सी। ओके, फिफ्थ का आंसर सी। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। ओके, मेरे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए, अंत तक वीडियो देखेंगे, बहुत अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं, क्योंकि तो ये पेपर 2019 का है और यदि रिसेंट पेपर लगाते हैं तो आप लोगों को कॉन्फिडेंस और बिल्डअप होता है। और मैं चाहता हूं कि आप ये पेपर को पूरा लगाएं, मेरे साथ लगाएं। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स, वह पिक्चर जो फाइल को दर्शाती है वह क्या कहलाती है, यानी कि जो कौन सी पिक्चर है जो वो जो फाइल को दर्शाएगी वो क्या कहलाएगी, यानी लाइब्रेरी, स्टार्ट मेन्यू या आइकन या डबल, क्या होगा आइकॉन, क्या होगा आइकॉन, ठीक है ना, आइकॉन। ओके, तो सिक्स का आंसर क्या होगा सिक्स। तो वह पिक्चर जो फाइल को दर्शाती है वो क्या कहलाती है आइकॉन, ठीक है ना। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की। एम एस वर्ड में बनाई गई फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है। जब एम एस वर्ड में हम काम कर रहे होते हैं तो उसकी जो एक्सटेंशन फाइल होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डॉट या डॉट डॉट डॉक या डॉट डॉम या डॉक टेक्स्ट। अब हम क्या बोलते हैं dot doc, okay, dot doc, okay ये बोलते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बीच में, इसका सेवन का क्या हो जाएगा बी। चलिए एक रिक्वेस्ट मैं और करूंगा, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है ना, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा, आपको वीडियोस नहीं मिल पाएंगी, ठीक है ना। तो सब्सक्राइब करिए, शेयर भी करिए। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। इनमें से क्या एक नेटवर्क नहीं है, इनमें से क्या एक नेटवर्क नहीं है। आपको पता है पीसी नेटवर्क है, स्मार्टफोन नेटवर्क है, सर्वर नेटवर्क है, स्विच नेटवर्क नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा डी। डी तो स्विचिंग करने काम आता है, ठीक है ना। तो एट्थ का आंसर क्या हो जाएगा डी। ओके, स्विच नेटवर्क नहीं है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। फिल इन द ब्लैंक्स, संचार चैनल का एक उदाहरण है। संचार चैनल मतलब कि जो कम्युनिकेशन होता है उसका एक उदाहरण है। क्या उदाहरण है? फीडबैक क्या उदाहरण है? क्या आमने सामने किया गया वार्तालाप उदाहरण है? क्या कॉन्टेक्स्ट उदाहरण है? क्या शोर मचाना उदाहरण है? यानी आमने सामने किया गया वार्तालाप एक संचार चैनल का क्या है, एक उदाहरण है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों बी। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की।
ये पेपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंट ईयर में आया हुआ है, 2019 में आया हुआ है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। व्याख्या से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट रूप से बताना, महत्वपूर्ण बातों को बताना, या संक्षिप्त रूप से बताना, या मूल्यांकन करना। मेरे हिसाब से इसका करेक्ट आंसर होगा संक्षिप्त रूप में बताना, संक्षिप्त रूप में बताना। ओके, टेंथ का आंसर क्या हो जाएगा? सी, संक्षिप्त रूप में बताना। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। इनमें से क्या वचनबद्धता का एक भाग नहीं है? जो वचन देते हैं ना, वचनबद्धता का एक भाग नहीं, कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो वचनबद्धता का का एक भाग नहीं है? औपचारिक वादा, बलिदान, एथिक्स या दृढ़ संकल्प। इसका आंसर होगा एथिक्स। आपको पता है जो एथिक्स क्या होता है? एथिक्स माने होता है उचित अनुचित का विचार करना, ठीक है ना। और जब उचित और अनुचित का विचार करने लगते हैं तो ये पर्सनली हो जाता है, इसलिए ये वचनबद्धता तो किसी से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम खुद से ही उचित अनुचित का हम लोग क्या करते हैं, अनुमान लगाते हैं क्या चीज़ सही होना चाहिए, क्या चीज़ गलत होती है, ठीक है ना। तो ये एथिक्स का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? बच्चों सी। इलेवन क्या हो जाएगा? सी। ओके, हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की। शर्माना यानी साई, साई क्या है? एक प्रकार का क्या मानसिक बीमारी है, या व्यवहार प्रवृत्ति है, या अभिव्यक्ति है, या दोष है? क्या कोई कमी है? दोष तो नहीं है। अभिव्यक्ति है? नहीं, ये व्यवहार प्रवृत्ति है। क्या है? एक बिहेवियर है, ठीक है। ये क्या, ये शर्माना क्या एक प्रकार का बिहेवियर, कोई मानसिक बीमारी नहीं है, कोई अभिव्यक्ति नहीं है, कोई दोष नहीं है, ठीक है ना। तो शर्माना क्या है? एक प्रकार का व्यवहार प्रवृत्ति है। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। सोट, एस डब्ल्यू ओ टी जो एक टेक्निक है उसका बाहरी कारक यानी एक्सटर्नल, बाहरी कारक मतलब क्या होता है? एक्सटर्नल। एक्सटर्नल क्या है? एक्सटर्नल जो इफेक्ट होता है वो क्या है? सोट का बल इंटरनल है, कमजोरी इंटरनल है, अवसर यानी opportunities और threats, ये दो चीज़ होती है वो क्या है? बाहरी कारक है। और इंटरनल कौन से कारक हैं आपके? ये दोनों, बल और कमजोरी यानी कि स्ट्रेंथ और वीकनेस आपकी क्या है? इंटरनल। अवसर और threats ये क्या है आपके? अवसर और threats आपके क्या है? बाहरी कारक, ठीक है। महानता नहीं, महानता होता ही नहीं है। तो चार ही होते हैं, बल, कमजोरी, अवसर या threats, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? थर्टीन का सी। ओके, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। ओके, वेरी गुड। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। आरबीआई का सहायक संगठन इनमें से कौन सा है? मैं बता दूं जो आरबीआई का जो सहायक संगठन था वो पहले आईडीबीआई था। ओके, अब क्या हो गए, ये दोनों लोग ऐड हो गए, तो ये क्या आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी डी आंसर हो जाएगा। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। किस संस्था की स्थापना कृषि और ग्राम विकास के उद्देश्य से की गई है? यानी किस संस्था की स्थापना कृषि और ग्राम विकास के उद्देश्य से की गई है? यानी कि जो N A N A B R यानी नाबार्ड, यानी कि जो नाबार्ड है, जो नाबार्ड है इसकी हमें क्या करी हम लोगों ने विकास ग्राम यानी कि कृषि और ग्राम विकास के उद्देश्य के लिए इसकी संस्था की स्थापना की गई। और ये हम बता दें, थोड़ा सा इसके बाद बता दें, जो जो आपका नाबार्ड है वो क्या किया इन्होंने, ट्वेल्व जुलाई, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी, बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी। 1982 में, ट्वेल्थ जुलाई 1982 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है ना। इसका नाम क्या बोला गया? National bank of agriculture and rural development. Okay, national bank of agriculture and rural development. Okay, चलिए, तो इसका स्थापना कब हुई थी? 1982 में। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या होगा? डी। ओके, यानी कि कृषि एवं ग्राम विकास उद्देश्य। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। एक ठेकेदार, यानी कि एक ठेकेदार मतलब कि क्या होता है? आंट्रप्रेन्योरशिप। क्या होता है? आंट्रप्रेन्योरशिप, आंट्रप्रेन्योरशिप, ठीक है, स्पेलिंग बहुत बड़ी है। आंट्रप्रेन्योरशिप 16 का आंसर क्या होगा? एक ठेकेदार की आवश्यक विशेषताएं क्या होनी चाहिए? जो आंट्रप्रेन्योरशिप होता है उसके अंदर कूट कूट कर आत्मविश्वास भरा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कूट कूट कर आत्मविश्वास भरा होना चाहिए। आत्मविश्वास में थोड़ी सी भी कमी आएगी ना तो वो उसका जो बिजनेस है वो फेल कर जाएगा। वो जितने भी कुछ नुकसान हो गए ना सब कुछ वो सहन कर लेता है बंदा, ठीक है ना। तो उसके अंदर आत्मविश्वास की कमी भरपूर होनी चाहिए, सॉरी आत्मविश्वास भरा होना चाहिए उसके अंदर, ठीक है ना। कमी नहीं होनी चाहिए, आत्मविश्वास पूरा भरा होना चाहिए, ठीक है ना। यानी कि आत्मविश्वास खूब होना चाहिए, ठीक, कूट कूट कर भरा होना चाहिए। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। एटीएम का पूर्ण रूप क्या है? जो एटीएम का फुल नेम क्या है? ऑटोमेटिक टेलर मशीन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? B, ऑटोमेटिक टेलर मशीन। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। इनमें से किस देश की खनन दर सबसे कम है? इस देश में इनमें से किस देश की खनन दर सबसे कम है? तो जर्मनी की खनन दर सबसे कम है। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। ऑनलाइन बैंक, बैंकिंग के प्रयोग से आप क्या कर सकते हैं? पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? पैसे। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? बी, पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है ना। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। हाल ही में विश्व में सबसे अधिक स्टील उत्पादन करने वाला कौन सा देश बना है? पहले भी था और आज भी है, वो क्या है? चाइना। जर्मनी नहीं है, अमेरिका नहीं है, भारत नहीं है, क्या है? चाइना। ओके, पहले भी था आज भी है। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की। दुर्घटना क्या है? दुर्घटना क्या है? तो दुर्घटना क्या है? एक अनुचित व्यवहार है? नहीं। प्रत्याशित घटना है? नहीं। अप्रत्याशित घटना है। क्या ये सभी? नहीं। ये अप्रत्याशित यानी कि हम्म, किसी समय भी अनएक्सपेक्टेड है। अप्रत्याशित मतलब क्या होता है? अनएक्सपेक्टेड एक्सीडेंट, ठीक है ना। तो 21 का आंसर क्या आंसर हुआ? सी, ओके, अनएक्सपेक्टेड। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। हाथों की सुरक्षा के लिए आपको ग्लव्स यानी दस्ताने पहनने चाहिए। तो इसका डायरेक्ट आंसर है 22 क्या आंसर हो जाएगा? डी, ओके, दस्ताने पहनने चाहिए। 23 का आंसर क्या होगा? इनमें से किए सॉरी इनमें से किसे जैविक कहा जाता है? इनमें से किसे जैविक कहा जाता है? लिथोस्फीयर, अजीवित या जीवित या इनमें से कोई नहीं। जीवित को क्या बोला जाता है?
क्या बोला था बच्चों? इनमें से जैविक कहा जाता है। ओके, तो क्या होगा? जीवित को। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं question number, question number 24 की। ओके, पशुओं का गोबर एक अपशिष्ट है, यानी जो पशुओं का गोबर होता है वो एक अपशिष्ट है, वो क्या है? जैविक है, अजैविक है कि खतरनाक है, जहरीला है? वो क्या है? जैविक है, यानी कि बायोडिग्रेडेबल। क्या है? बायोडिग्रेडेबल है, इसको क्या बोलते हैं? जैविक, ठीक है ना। तो अजैविक नहीं है, खतरनाक नहीं है, जहरीला नहीं है। ओके, स्क्रीन में कुछ, अ, गीला हो गया है इसलिए कुछ दिक्कत आ रही है, चलिए कोई बात नहीं। Question number 25, fill the blanks से कम आयु वाले बच्चों से बाल मजदूरी नहीं करानी जानी, कराई जानी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन, फोर्टी, फिफ्टीन नहीं होगा, सिक्सटीन नहीं होगा, एट्टीन नहीं होगा, आंसर क्या है? 14। अब ये 14 क्या है, इसके पीछे एक राज है। तो जो आर्टिकल नंबर, आर्टिकल नंबर क्या है, आर्टिकल नंबर जो 24 है अपने इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें लिखा हुआ है no child below the age of 14 years shall be employed to the work in any factory और माइंस और engaged in any hazard employment, ठीक है ना, कि 14 ईयर्स से बिलो हम किसी भी फैक्ट्री में या किसी भी माइंस में, खदान में या खनन में या किसी भी ऐसी जगह पर जहाँ पर, अ, दिक्कतें हों, ठीक है ना, वहाँ पर हमें एम्प्लॉयमेंट नहीं देना चाहिए 14 ईयर्स से बिलो किसी भी बच्चे को, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 25 का ए। ओके, तो ये हमारे थे 25 क्वेश्चन employability skills के। ये मेरा सेट नंबर 13 था। अब मैं सेट नंबर 14 लेके आऊँगा। तब तक के लिए आप लोग मेरे वीडियोस को देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर ज़रूर करिए, ठीक है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि मेरा वीडियोस को क-, कई बच्चे लोग, अ, प्रेफर करें और उसको पढ़ें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।